जोतिश ग्यान चैनल के सदस्यवन अपना प्यार देने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जोतिश ग्यान चैनल को और इस बैल आइकन को दमाएं ताकि अपलोड वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले नमस्कार मित्रो मैं आचारिय अभिजी शर्मा हमारे आपके हम सब के चैनल जोतिश ग्यान में एक बार फिर से आप सबी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों के बारे में जिनके नाम का प्रसम अक्षर केसे प्रारंब होता है इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ के नामक्षर वाले जातकों का आचार, विचार, विवहार, सुभाव, शुबदिन, शुबरंग विवाहयोग वकेसवर्ष में मिलती है इन्हें सफलता जो करियर को देती है एक स्रेस्ट मुकाम जोती शब्द वणमाला में बताया गया है कि जिन व्यक्तियों का नाम केसे प्रारब होता है इन लोगों को परफेशनिस्ट कहा जाए तो कोई गलत बात नहीं होगी क्योंकि इन्हें हर काम परफेक्शन के साथ करना और कराना पसंद होता है के नामक्षर वाले जातकों की कुडली में यदि बुद्ध प्रबल हो तो यह लोग नामी ग्रामी बिजनिसमेन भी होते हैं इनका नेचर काफी निडर प्रवर्ति का होता है यह लोग आकरशक व्यक्तित्व के धनी होते हैं यही वज़ा है कि लोग इनकी तरफ बहुत जल्द आकरशित हो जाते हैं के नामक्षर वाले जातकों को भारी सुन दरता बहुत पसंद होती है किसी भी प्रकार की पार्टी शादी समारों में इन लोगों को अपने आपको अलग दिखाने का बहुत ज़्यादा शौक होता है और सोयम को अलग दिखाने का एक मात्र कारण होता है कि लोग इनकी प्रशंसा करे जी हाई इने सोयम की प्रशंसा सुनना बहुत अधिक पसंद होता है इन लोगों में समय के अनुसार अपने सुभाव में परिवरतन देखने का गुण भी पाया जाता है यह लोग जो भी कारिये करते हैं बहुत प्रोफेशनली तरीके से करते हैं और यही कारण है किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा किया गया कारिये इने बहुत जल्द पसंद नहीं आता ऐसे तो लोग इने मस्त मुझी की संग्या देते हैं किन्तु सोयम के कारिये में कोई प्रकार की कोता ही कोई बढ़ते तो इने बहुत जल्द गुसा आ जाता है यह लोग काफी बुद्धिमान और समझदार होते हैं और इनके अंदर सदेव कुछ ना कुछ नया करने का जुनून पाया जाता है इन लोगों में सदेव जीवन में आगे बढ़ने की ललक होती है सोयम को जीवन में कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है इस बात का चिंतन ये लोग सदेव करते हुए पाय जाते हैं इनका शब्द कोश और बोलने का तरीका लोगों को इनकी तरब बहुत जल्द आकरशित कर देता है ये लोग मैनत से कभी नहीं घबराते या फिर ये कहा जा सकता है कि इनकी एक सोच होती है कि मैनत करकर कमा और जीवन का परिपूर्णता से आनंद लो जी हाँ जितनी अधिक मैनत करकर ये लोग पैसा कमाते हैं उतना ही अपनी लाइफ को इंजोय भी करते हैं या फिर ये कहा जा सकता है कि future की ना सोच कर present को कैसे enjoy किया जा सकता है इस बात के बारे में यह लोग परिपूर्णता से जानते हैं यह लोग अपने मौलिक विचारों के चलते समाज परिवार वे दोस्तों के अंदर व्यक्ति विशेश होते हैं अपने परिवार को जीवन में समस्त प्रकार के भोतिक सुकों से कैसे परिपूर्ण किया जा सकता है इस बात का विशेश रूप से ध्यान रखते हैं और अंत्यत्य अपने कर्म दक्षता के दम पर जीवन में सफलता हांसिल करते हैं तुमित्रों यह तो बात हुई के नामक्षर वाले जातकों में पाई जाने वाले वी शेश्टाओं की आईए जान लेते हैं इनमें पाई जाने वाले कुछ कमियों के बारे में के नामक्षर वाले जातक बेहदी दिखावा करने वाले होते हैं इन्हें दिखावा करना बहुत पसंद होता है। बिना सोचे समझे यह लोग किसी को भी कुछ भी सुना देते हैं। जिसकी वज़े से लोग इन्हें मुफट कहते हैं। इस नाम के व्यक्ति अपने फाइदे के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। पैसा कमाने को लेकर इनका देखने का लिए लग होता है। यह लोग पहले अपने बारे में सोचना जादा पसंद करते हैं। इन्हें अपनी इज़त से जादा पैसा प्यारा होता है। ये लोग professionally काफी तरक्की करते हैं लेकिन personally इनके पास कम ही लोग देखे जाते हैं और इसी कारण इनको अपने जीवन में अपने पन का भाव कभी-कभी देखने को मिलता है यह लोग सिर्फ खुद की तरक्की देखना पसंद करते हैं किसी और की जीवन में क्या चल रहा है इस बात से इनको कोई परवाण नहीं होती तो आईए जान लेते हैं लव लाइफ के बारे में क्या कैपी है कि ये नामक्षर वाले जाता को की किस्मत बात करें दी लव लाइफ की तो इने सुन्दर, समार्ट और समझदार साथी चाही होता है और जब तक इने ऐसा कोई ना मिले तब तक ये लोग किसी एक पर नहीं टिकते जब तक इने अपने मनमुताबिक साथी नहीं मिलता तब तक यह लोग समझोता विलकुल नहीं करते हाला कि प्यार के मामले में यह लोग बेहद रोमेंटिक के सुमके होते हैं और जब भी किसी से प्यार करते हैं तो खुलकर इजहार करते हैं जहां तक वेवाहिक संबंदों का सवाल है तो के नामक्षर वाले लोग ज़्यादा तर अरेंज मेरेज करते हैं और इनका वेवाहिक जीवन समझोते पर ही निर्भर होता है। यह लोग ससुराल पक्षु पर भी अपना रुत्बा कायम रखते हैं। बात करेंदी करियर की तो डॉक्टर, लेखक, शिक्षक, छित्रकार, कम्प्यूटर, विशेशग्य जैसे शेत्रों में मिलती है इने सफलता। या फिर इसे ऐसा कहा जा सकता है कि बताये गए शेत्रों में भाग्य जमाने पर जल्द दिखने को मिलते हैं स्रेष्ट मन्य है केसरिया, यलो वे ग्रीन शुबरंग मन्य है शुबदिन, सोमवार, बुद्दवार वे गुरुवार मन्य है शास्रमत अनुसार केनमक्षर वाले जातकों के विवा वर्ष 22, 23, 25, 27, 29 वर्ष को बताया गया है बात करेंदी राशी रतने की तो मित्रों यहां में आप को बताना चाहूंगा किसी भी व्यक्ति को राशी रतने धारन नहीं करना चाहिए, कुंडिलियन उसार रतने धारन करने पर जल्द देखने को मिलते हैं स्त्रिस्ट परिणम, तो आईए जान लेते हैं किन-किन वर्षों में मिलती है केनमक्षर वाले जातकों को सफलता, जो बताए गए वर्षों का सदोप्योक कर आप बदल सकते हैं अपनी किस्मत, कलिसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम बात करेंगे एल नामक्षर वाले जातकों के बारे में, आशा करता हूँ मेरे द्वरा दी गई है, जानकारी आपको पसंद आएगी, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद प्रिटाब मेर झाले झाले यहाद गन्यवाद करेंश करेंगे, ज fans चैनल कि अपक्षा जानका उवराते हुए पसंसे विभराते हुए्यों सब्सका हैँ है। जे हम वीडियों सब्सक्षा pole करेंगी जानका प pag करेंगे टनका करेंगेственно próxim करेंग ARE चाराभ measure झाल झाल